इस क्वेश्चन में क्या है, Anil goes to his office at a speed of 35 kilometre per hour. ठीक है, तो Anil क्या करता है, अपने office क्या करता है, 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जाता है। And return to his home at a speed of 30 kilometre per hour, और वापस आता है तो उसकी स्पीड क्या होती है, 30 किलोमीटर पर आवर होती है। If he take the total 39 hours, वो क्या है, टोटल 39 आवर्स लेता है, then what, what is the distance between the office and home. तो होम और office के बीच में आपको क्या करना है, डिस्टेंस फाइंड करना है। तो एक फॉर्मूला होता है, याद रखिएगा, डी इक्वल टू क्या होता है, टी टाइम इंटू क्या होता है, एस वन, ठीक है, इंटू क्या होता है, एस टू अपॉन क्या होता है, S one plus S two, ठीक है। इससे क्या होगा, आपका डायरेक्ट क्या निकल आएगी, आपकी डिस्टेंस निकल आएगी, ठीक है। तो टाइम क्या दिया इसमें, बेसिकली टाइम क्या दिया आपको, 39 और 35 और 30, ठीक है। तो बस कुछ नहीं करना, 39, ठीक है, टाइम है 35 उसकी स्पीड है जाने की और 30 क्या आने की है, और इस इनको करिए ऐड, तो 30 प्लस 35 करेंगे तो कितना होगा, 65 होगा, होगा। इसको कर लीजिए, सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। तो 5 कितना होगा, 5 बन जा और 3 जा, ठीक है, इसका कर लीजिए 5 7 जा 35, ठीक है, थ्री थर्टीन वन जा, और ये क्या होगा, 13 थ्री जा, ठीक है, सेवन थ्री जा कितना होता है, 21 होता है, होता है, ठीक है। तो 21 इंटू करिए क्या, 30 कर दीजिए, 21 इंटू थर्टी करेंगे तो कितना होगा, थ्री वन जा थ्री और थ्री टू जा सिक्स, मतलब कि 630 किलोमीटर क्या है इस क्वेश्चन का आंसर होगा। जो डिस्टेंस होगी ना होम से office के बीच में, वो कितनी होगी, 630 किलोमीटर होगी। ओके दोस्तों।